विषय, इंद्रियाँ, सम्मोहन, इनका परस्पर बहुत ही प्रगाढ़ संबंध है। त्रैगुण्य विषया वेदा निरस्त्रैगुण्य भवार्जुन, निर्द्वंदो नित्सत्वस्थो निर्योगक्षेम आत्मवान। दो पैतालीस। वेदों में त्रिगुण प्रकृति के नियमों का उल्लेख है और जो इंसान वेदों से ऊपर उठ जाए, निर्गुण हो जाए, उसमें सम्मोहन का प्रभाव नहीं आएगा, उसमें द्वंद्व नहीं रहेगा। किस द्वंद्व की बात हो रही है? द्वंद्व की बात हो रही है डुअलिटीज की। जब इंद्रियाँ विषयों से जुड़ती हैं तो उससे भावनाएँ उत्पन्न होती हैं। वो इमोशंस या भावनाएँ या तो पॉजिटिव होती हैं, जिनको हम डिज़ायर कहते हैं, या फिर वो नेगेटिव होती हैं, जिनको हम अवर्जन कहते हैं। राग द्वेष वियुक्तस्तो विषय इंद्रियश्चरण आत्मध्याय विधय आत्मा प्रसादम अधिगच्छति। राग और द्वेष से जो परे है, जिसकी इंद्रियाँ विषयों में अगर चल फिर रही हैं तो भी उसके मन में राग और द्वेष उत्पन्न नहीं हो रहा है, वो भगवत प्रसाद अर्थात मोक्ष प्राप्ति के लिए तैयार है। तो किस द्वंद्व की बात हो रही है? सात सत्ताईस, इच्छा द्वेष समुत्थेन द्वंद्व मोहेन भारता सर्वभूतानि सम्मोहन सर्गे यान्ति परंतपा। इच्छा और द्वेष, ये दो भावनाएँ हमेशा आएँगी जब इंद्रियाँ विषयों से जुड़ेंगी। द्वंद्व मोहेन भारता, ये द्वंद्व उत्पन्न करती हैं मन में। सर्वभूतानि सम्मोहन सर्गे यान्ति परंतपा, सारे जीवभूत में ये विद्यमान है। कब से? सर्गे अर्थात जन्म से। तो इच्छा और द्वेष, ये भावनाएँ इंद्रियाँ जब विषयों से मिलती हैं तो मन उत्पन्न करता है और ये भावनाएँ ही इंसान को सम्मोहित कर देती हैं, अर्थात उसको निर्गुण नहीं बनने देती हैं, उसको सगुण बनाकर उसके अहंकार को प्रगाढ़ करके उसको पद भ्रमित करती हैं। इसीलिए जो इंसान राग द्वेष वियुक्तस्तु विषयेन्द्रियाश्चरण आत्मवश्य विधय आत्मा प्रसादम अधिगच्छति। दो चौसठ। जो इंसान राग और द्वेष से ऊपर उठ जाए, जब वो विषय और इंद्रियों के साथ घुल मिलकर खेल रहा है, वही इंसान जिसके मन बहुत प्रबल है और वो भावनाएँ उत्पन्न नहीं करता है, वो स्थित प्रज्ञ इंसान, वो योगी ही अंततः मोक्ष को प्राप्त करता है।